अरे दादा, तो भैया राम राम, हम बोल रहे हैं Happu Ki Ultan Paltan के दरोगा Happu Singh. और ससुर हम जो कह रहे हैं कि Nation Next पे हमारा धड़ाकेदार एक ससुर इंटरव्यू आओ है, जरूर देख लियो। और अगर ना देखो ना तो कसम से कह रहे हैं घर में घुस के सारे हरो न्योछावर ले लेंगे और गुर्दा छील लेंगे।
हेलो एवरीबॉडी, मेरा नाम है अमर जाजू और आप देख रहे हैं Nation Next. आज डायलॉग एट Nation Next पे हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान है। आ, इन्होंने इनका काम आपने TV पे देखा है, इनका काम सराहा है और आप इनको काफी पसंद करते हैं। हमारे साथ है आज Yogesh Tripathi जी, जो कि बेहतर तरीके से जाने जाते हैं Happu Singh जी के नाम से। इनका कैरेक्टर बहुत ज्यादा फेमस हुआ है। तो सबसे पहले योगेश जी, आ, हमारे शो पे आपका स्वागत है।
जी नमस्कार।
अच्छा योगेश जी, मुझे बताइए कि सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि जोरों शोरों से वापस शूट शुरू हो चुका है, टेलीविजन इंडस्ट्री अपने काम पे लग चुकी है। कोविड लॉकडाउन के बाद जो इतना सहम गया था काम, उसके बाद वापस से चालू हो गया है। तो मुझे बताइए कैसे क्या, क्या बदलाव आया है काम करने की प्रक्रिया में कोविड की वजह से अभी?
आ, काम तो वैसे ही चल रहा है, बस थोड़ा सा सेफ्टी। पहले तो जो जुलाई में शूटिंग चालू हुई तो शुरुआत कुछ इस तरीके से हुई थी कि पहले जो सीन होते थे काफी भीड़ भाड़ वाले, तो फिर कोशिश ये कि एक ही शेड्यूल में जिनके ज्यादा सीन है दो दो तीन तीन लोगों को बुलाना शुरू किया।
हाँ।
फैमिली सीन, भीड़ भाड़ वाले सीन थोड़ा कम कर दिए गए। और अभी तो थोड़ा सा माहौल ठीक है, और बाकी तो प्रिकॉशन वो सब बहुत टाइट था मामला, मतलब चेकअप प्रॉपर जाना, मशीन वगैरह से पूरा चेकअप करना, रीडिंग में सब लोग मास्क पहन के बैठते हैं, अभी भी बैठते हैं, लेकिन सीन में भर हटा लेते हैं क्योंकि उसमें तो पॉसिबल नहीं है, शूटिंग के टाइम पे तो हटाना ही पड़ेगा। तो और बाकी कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा सेफ्टी बढ़ गई है, बाकी तो सब वैसे ही चल रहा है, वही स्टोरीज आ रही हैं मजेदार, और लोगों का वैसे ही रिस्पॉन्स आ रहा है। बल्कि लॉकडाउन के बाद तो लोग और ज्यादा उम्मीद में थे कि कब वापस नए एपिसोड देखने को मिले। लोगों के बड़े कमेंट आते थे कि सर कब से शूटिंग चालू है, तो सभी लोग बोर हो रहे थे घर पे, तो रिपीट टेलीकास्ट में भी इतना सोचा नहीं था कि रिपीट एपिसोड देख के भी लोग इतना मजा ले रहे होंगे। बहुत ही कम सीरियल ऐसे होते हैं, Bhabhiji Ghar Par Hain और उल्टन पलटन में ये था कि दोनों ही एपिसोडों को रिपीट देख के भी लोग बहुत एंजॉय कर रहे थे, तो ये बहुत अच्छी बात है। नहीं तो कम ही सीरियल ऐसे होते हैं जिसका रिपीट भी लोग देखें, तो लॉकडाउन में लोगों ने उसके रिपीट एपिसोड देख डाले।
अ, मुझे एक बात बताइए सर, आपका जो कैरेक्टर है, अ, आपने वैसे अपनी करियर की शुरुआत काफी पहले की, अ, करीब करीब दस बारह साल पहले की आपने।
जी।
अ, आप काफी अ, काफी सारे टेलीविजन शोज में आए, FIR में भी आपने काफी कैरेक्टर्स के रोल किए।
FIR तो फिर भी बहुत बड़ा है, मैंने तो शुरुआत में बालिका वधू में भी किया है, आठ दस महीने का, बच्चे छोटे थे, या और भी सीरियल में छोटे छोटे रोल, तीन चार दिन।
हाँ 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 हाँ, और बहुत बहुत सारे बहुत सारे कमर्शियल्स, बहुत सारे एडवर्टीजमेंट भी किए। लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि Happu Singh ने जो आपको पहचान दी है, आपको एक बहुत ही एक अलग जगह पहुंचा दिया Happu Singh के कैरेक्टर ने। मुझे बात बताइए, जब Happu Singh का जब कैरेक्टर आया, आपका I am sure कि कोई ऑडिशन हुआ होगा, कुछ हुआ होगा, तो वो आपका Happu Singh का कैरेक्टर आपके पास कैसे आया?
नहीं नहीं, ऑडिशन इसलिए नहीं हुआ था कि F I R इनके साथ मैंने छह साल किया है और यही प्रोड्यूसर हैं, वही डायरेक्टर हैं, तो छह सौ पाँच सौ एपिसोड में उन्होंने मेरे तरह तरह के रोल वैले देखे थे, तो ऑडिशन की जरूरत नहीं थी।
हम्म।
बस ये था कि F I R में पहचान इसलिए नहीं बन पाई कि हर दो से तीन दिन में नई स्टोरी और नया कैरेक्टर, तो वो पसंद तो लोग करते थे, लेकिन जब तक वो पसंद आया तब तक दूसरे कैरेक्टर में मैं दिख रहा हूँ, फिर तीसरे, चौथे, ऐसे छह सौ एपिसोड में करीब मैंने सवा सौ डेढ़ सौ कैरेक्टर अलग-अलग प्ले किए होंगे। उसमें तो कहानी में बदलते रहते थे कैरेक्टर, कभी आप डॉक्टर बन गए हो फनी, कभी कोई तांत्रिक का रोल है, कभी मजदूर, कभी लेडीज, कभी जेंट्स में बहुत बूढ़े फादर के, मतलब टिपिकल अलग-अलग तरीके।
हम्म।
तो प्रोड्यूसर को या डायरेक्टर को ये नहीं था कि Happu Singh में मेरा ऑडिशन, क्योंकि ऑडिशन की नौबत इसलिए भी नहीं आई क्योंकि Happu Singh की भी एक ये कहानी है कि जब ये सीरियल आया तो मैं इसमें सक्सेना के लिए फाइनल हुआ था, ऑडिशन भी मैंने सक्सेना का ही दिया था।
हम्म। अच्छा।
टाइम सब टीवी पे एक सीरियल आता था पीटरसन हिल, उसमें मेरे तीस के तीस दिन ब्लॉक,
हम्म। हम्म।
सक्सेना का कैरेक्टर नहीं कर पाया मैं, डेट नहीं मिली। तो ये जब चार मार्च या हाँ दो मार्च को जब भाभी जी टेलीकास्ट हुआ तो मैं तो बड़ा देख के रह गया। मैंने कहा यार ये तो बहुत अच्छा रोल था और इतना अच्छा रनिंग कैरेक्टर मैं नहीं कर पाया, और जो सीरियल कर रहा था उसकी रिपोर्ट बहुत अच्छी थी नहीं, तो वो दो तीन महीने में लगने लगा कि बंद हो जाएगा। तो मेरे पास तिवारी जी का फोन आया, जो अंगूरी के हस्बैंड, वो बोले कि तुम आके एक बार और मिल लो, इसमें एक पुलिस वाला आने वाला है, एक दिन का रोल है, एक एपिसोड है जिसमें अंगूरी किडनैप हो गई है, तो कोई पुलिस वाला आएगा, वो रिपोर्ट लिखेगा, तो तुम आके मिल लो।
हम्म।
और एक बाप का कैरेक्टर है, तो बाप में तो तुम्हारी एज जाएगी नहीं, वो राकेश जी कर रहे हैं वो रोल, राकेश बेदी अंगूरी के फादर का। तो सक्सेना जब हाथ से छूट गया तो पीटरसन लगातार चल रहा था, लगातार चल रहा था। अब एक दिन का रोल निकला तो उसमें भी डेट की मगजमारी बड़ा, तो जैसे तैसे वो मैनेज हुआ। तो मैंने तेईस मार्च को पहला सीन किया था Happu Singh का, और सर बोले कि चलो इसको बनाते, तब ये डिजाइन नहीं हुआ था इतना ज्यादा कि किस तरीके का इसको और ज्यादा बनाना है। फिर वो मनोज संतोषी जी जो राइटर हैं, उन्होंने बड़ा कमाल का ये कैरेक्टर लिखा, और शशांक बाली जी जो F I R के भी डायरेक्टर थे हमारे, हम तो पहले से उनके साथ कर रहे थे, तो उन्होंने काफी मौका एक तरह से डिजाइन अच्छा सा किया और मैं अच्छे से कर भी पाया। तो करने वाला भी अच्छा हो, कराने वाले भी अच्छे हो, तो एक और अच्छा होता है। वही मेरे मेरे साथ हुआ। तो ये लोगों को पसंद आया कैरेक्टर। जब पहला सीन आया तो सर बोले ठीक है, कभी कभी मर्डर, कभी कुछ चोरी चकारी, बीच बीच में तुमको बुलाते रहे। फिर वो भाषा का एक बड़ा बुंदेलखंडी ब्रज भाषा जो डाली गई,
<laughs>
फिर धीरे-धीरे इतना लोगों को ये कैरेक्टर पसंद आया कि ये फिर भाभी जी घर पे हैं का एक मोहल्ले का ही एक हिस्सा बन गया। हर दूसरे एपिसोड में एक दो सीन मिलने लगे, सीन बढ़ने लगे।
हम्म, हम्म।
महीने में जो मैं दस बारह दिन आता था, तो पंद्रह बीस दिन आने लगा। तो ऐसे करते करते, हाँ, इतना नहीं सोचा था कि चार साल बाद ये कैरेक्टर तीन साल बाद इतना लोगों को पसंद आएगा कि इस पे एक शो बन जाएगा। वो एक और
उसी की उसी की अगर मैं उसी की अगर मैं बात करूं सर, अ, हम ऐसा शायद ही हम लोगों ने इंडिया में तो काफी कम देखा होगा कि एक कैरेक्टर है किसी शो में जो इतना फेमस हुआ है और उसके वो इतना फेमस हो चुका है कि उसको उस कैरेक्टर को लेके ही एक पूरा शो बनाया जा रहा है। तो जब आपके पास ये अ, खबर आई या जब आपको ये बताया गया कि इस तरीके के प्लान्स है, तो फिर आपका रिएक्शन कैसे था उसकी तरफ, जब हप्पू की उल्टन पलटन के लिए आपको बोला गया?
बिल्कुल। नहीं, मैं तो टाइम पे मुझे इसलिए बिलीव नहीं हुआ क्योंकि मैं एक टाइम पे पहले ही दो शो ये लोग मुझे दे चुके थे। मैं भाभी जी भी करता था और बीच-बीच में अ, उसी दिन एक ही दिन में दो दो सीरियल की शूटिंग जीजा जी छत पे हैं करता था। तो अब वो बिल्कुल ही अलग कैरेक्टर, सलून सलून में एक मसाज करने वाला, बाल काटने वाला, शेविंग करने वाला और एकदम से इसमें दरोगा।
हम्म, हम्म।
दोनों ही लुक बहुत अलग, दोनों ही कैरेक्टर बहुत अलग। वो चांदनी चौक की एक दुकान का शॉप में एक सलून का लड़का। तो जब म-, सर ने मजाक में बोला कि ये तुमको लेके एक तीसरा शो भी सोच रहे हैं, तो मुझे लगा मजाक कर रहे हैं, अभी कहाँ टाइम है इतना, भाभी जी करता हूँ फिर वो पेट वेट और वो इतना बालों में ऑयल वो सब अलग करके, फिर जीजा जी के भी उसी दिन कभी-कभी एक दिन में दोनों शूटिंगें निपटानी पड़ती थी, तो उसी में इतना थक जाते थे। तो लेकिन जब इन्होंने बोला कि नहीं वो पुलिस वाला ही कैरेक्टर है, तुम्हारा नया कैरेक्टर नहीं, लेकिन तो तब भी मुझे ये नहीं पता था कि वो मेरे नाम पे बन रहा है। मुझे ये लगा कि कोई एक नया शो बना रहे हैं ये, उसमें कभी-कभी पुलिस वाला अगर आता है तो ये यही लाएंगे। फिर बाद में इन्होंने बताया कि नहीं वो हमेशा आपकी प्रेग्नेंट बीवी और बच्चे कब दिखेंगे स्टोरी में। तो मैं सर से हमेशा बोलता था, मैं कहता था सर इतना अच्छा हिट कैरेक्टर है, कभी कोई एक एपिसोड तो ले आओ, मतलब मेरी फैमिली को लेके।
<laughs>
तो वो देखो बड़ी बात है कि कहाँ एक स्टोरी के लिए मैं सोचता था और वो सिर्फ फैमिली को लेके एक नया शो बन गया कि दरोगा की फैमिली कैसे होगी। अभी तक तो लोगों ने कोठे पे गुलफाम कली के साथ सीन या विभूति या टी स्टॉल पे जो टीका मलखान टिल्लू के साथ सीन, दरोगा वो सिर्फ गलियों में आता था, मोहल्ले में आया और चला गया। लेकिन माँ के साथ इसका क्या ट्यूनिंग है, वाइफ के साथ कैसा है ये, बाप का कैरेक्टर, बच्चे नौ नौ, सच में नौ नौ बच्चे दिख गए। तो ये लोगों ने नहीं देखा कि इसकी फैमिली जो अतरंगी फैमिली है, और ये भी बहुत लोगों में जिज्ञासा थी कि इसकी वाइफ सच में प्रेग्नेंट है कि नहीं है। तो फिर वो और ये उम्मीद नहीं थी कि ये भी शो इतना पसंद करेंगे।
<laughs>
जब इसकी टी आर पी आई, लोगों का रिव्यू मतलब, तो इसका भी भाभी जी जैसा ही अच्छा रिस्पॉन्स, जितना लोग भाभी जी को प्यार करते हैं शो को, उतना ही इसको भी मिला।
हाँ।
तो ये एक और अच्छी बात है।
सर ये ये सर मुझे बताइए कि ये ऑब्वियसली जिस अ, जिन्होंने इस कैरेक्टर को लिखा है उन्होंने तो बहुत कमाल का कैरेक्टर लिखा है, लेकिन आपके तरफ से आप क्या कहेंगे कि Happu Singh के कैरेक्टर में आपके क्या इनपुट्स गए? Because आप आते हैं उत्तर प्रदेश से और ये जो शोज है ये भी उत्तर प्रदेश में ही बेस्ड है, बुंदेलखेड़ी, जब आपने कहा कि वो भाषा का भी एक प्रयोग है उसमें, तो आपके क्या इनपुट्स रहे Happu Singh इस कैरेक्टर में?
नहीं, नहीं, वो गाइडेंस तो सर शशांक जी का बहुत अच्छा रहा रहा ही है। उन्होंने काफ़ी छूट भी दी कि चलो तुम जो तुम्हारे दिमाग में है वो भी करो। तो अब जैसे अरे दादा की बात करें तो वो उन्होंने जस्ट बताया था कि ये बड़ा आलसी कैरेक्टर है और उठते-बैठते तो हल्का-सा पेन रहता है बॉडी में, जैसे अपने गाँव में, कस्बों में आपने देखा होगा, महिलाओं को बात की शिकायत होती है। तो वो उठते-बैठते कराहती तो रहती हैं।
हम्म।
तो मैंने भी फिर जब वो चीज़ डाली, तो मैंने पहले सीन में कई बार उठते हुए या बैठते हुए कई बार अरे भगवान! या कई बार अरे दादा, तो ऐसा होता है ना कि अरे दादा!
<laughs> हाँ, हाँ।
तो वो अरे दादा इतना हिट हो गया।
<laughs> हाँ।
वो बैठते-उठते चिल्लाता है, अरे दादा! कराहते हुए, साइटिका का पेन कह लो या और वो आलसी भी है, फुर्ती में नहीं चलता है, केस कोई भी हो उसको कुछ नहीं पड़ी, वो अपने कामों में।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो ये सब जो एलिमेंट डलते गए, फिर उसके निछावर माँगने का तरीका, घूसखोर है लेकिन बड़े प्यारे तरीके से न्योछावर माँगता है।
हम्म।
तो लोगों को छोटी-छोटी चीज़ें पसंद आती गई।
<laughs>
वो एक कार्टून अ, कार्टून कॉमिक्स का एक कार्टून कैरेक्टर हो गया। सीरियल में इस टाइप का पुलिस वाला अभी तक नहीं देखा था लोगों ने। नॉर्मली रोज़ जिसमें सैकड़ों स पुलिस वाले, सावधान इंडिया, क्राइम पेट्रोल, लेकिन वो अतरंगी पुलिस वाला बन गया, जिसको बच्चे, बूढ़े हर ऐज का दर्शक पसंद करने लगा।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, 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 हाँ। तो सर जब ये अभी ये इतना कैरेक्टर इतना फेमस हो चुका है, ये इतना फेमस कैरेक्टर है, अ, मुझे बताइए जब अ, ये भाभी जी घर पे भाभी जी घर पे है ये काफी सालों से चल रहा है, अ, Happu Ki Ultan Paltan जैसे कि आपने बताया कि लोग अ, उसको डिजिटली भी देख चुके हैं लॉकडाउन की वजह से, अभी भी इतना पसंद करते हैं।
ये चीज़ें हाँ। जी।
तो जब आप अ, जब आप बाहर जाते हैं कहीं अपने परिवार के साथ में या कोई कहीं के साथ में, तो आपको जब लोग आपको फैंस आपके मिलते हैं या लोग देखते हैं तो किस तरीके का रिस्पॉन्स आपको मिलता है?
अ, बहुत अच्छा, सबसे पहले तो वो मेरा लुक देख के चौंक जाते हैं, क्योंकि शुरू के महीनों में तो मेरे शूटिंग में लोग आके मुझसे ही पूछते थे कि Happu Singh कौन है? एकदम से पहचान नहीं पाते थे, वो बालों में ऑयल, नकली टमी, पेट लगा के वो सब।
हाँ, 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 हाँ।
तो अभी तो जब आप जैसे सभी लोगों ने न्यूज़ में भी या नॉर्मल लुक में इंटरव्यूज़ इतने मेरे अब हो चुके कि अब लोग तुरंत पहचान जाते हैं। शुरू में तो ये था कि यार Happu Singh का कैरेक्टर आप करते हैं? पहले तो बारह पंद्रह सेकंड वो मुझे ही देखते रहते थे लोग, कि यार ये कहीं से नहीं लगता है Happu Singh.
<laughs>
ये करते हैं वो लोग। फिर धीरे-धीरे लोग तारीफ करते हैं तो अच्छा लगा। उनके सीन्स याद दिलाते हैं, मैं इवेंट में जाता हूँ तो छोटे-छोटे बच्चों ने मेरे बड़े-बड़े फ़ोन कट मुझे सुनाए, उनको याद हैं, जो मैं स्कूटर या टी स्टॉल पे बैठ के बात करता था फ़ोन कट, तो उसके फ़ोन कट बड़े फेमस।
हम्म, हम्म,
तो इसका श्रेय हमारे जो राइटर हैं मनोज संतोषी जी, उनको जाता है कि उन्होंने इतना कमाल का लिखा कि ज़्यादा कुछ करने का वो ज़रूरत पड़ती भी नहीं थी।
हम्म, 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 हम्म।
लिखा ही इतना अच्छा आता था।
सर मुझे एक बात बताइए, अभी जब Happu Ki Ultan Paltan है, आप अ, नौ बच्चों के बाप है, आपकी बीवी हमेशा पेट से ही रहती है और <laughs> तो ये नौ बच्चों के साथ काम करने का किस तरीके का एक्सपीरियंस है आपका?
नहीं, नहीं, बहुत अच्छा क्योंकि ज़्यादातर थिएटर से हैं लोग और हिमानी जी के साथ तो मैं पहले भी बॉम्बे में प्ले करता था, तो उनके साथ पहले से भी जान-पहचान थी और उनके साथ सीन करने में बड़ा मज़ा आया। तो ये सब इतना इत्तेफ़ाक हुआ कि इतनी बढ़िया कास्टिंग करके दी कि वो बच्चे भी बड़े टैलेंटेड हैं, वाइफ़ का जो कैरेक्टर करती तो वो भी थिएटर से है, तो ये एक स- अच्छा रहा उसमें। ये मुझे आसानी बहुत हो गई, लगा ही नहीं कि हम पहली बार काम कर रहे हैं।
हम्म, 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 हम्म। अच्छा, अ, एक मुझे बात बताइए सर कि अ, एक हमेशा एक आपने जो आपका कैरेक्टर है वो एक बहुत ही कॉमिक कैरेक्टर है, अ, जो पहले भी आप अ, जो रोल्स कर चुके हैं अलग-अलग सीरियल्स में, मैक्सिमम कॉमिक रोल्स ही रहे हैं। तो एक कॉमिक एक्टर को लोग एक्सपेक्ट ही नहीं करते कि अ, वो किसी सीरियस रोल में दिखाई देगा। या इस, एक बहुत ही पुराना किस्सा है कि जब अ, महमूद जी जो इतने बड़े कॉमेडियन थे, उनके घर पे जब कोई एक दुखद घटना हुई तो अ, उनसे किसी ने कहा दिया, कह दिया कि अरे यार वो आइटम एक बार पेश करके बताइए या वो बोल के दिखाइए। तो कभी आपके साथ ऐसा होता है कि आप अपने किसी पर्सनल चीज में बिजी है, आप उस जोन में नहीं है, लेकिन कोई आपसे मिलता है और आपसे कहता है अरे यार वो Happu Singh का एक लाइन बोल के दिखाइए, तो उस समय आपका क्या होता है रिएक्शन?
कर देते हैं, अब लोग इतना पसंद कर रहे हैं। जैसे कई बार इवेंट में ही ऐसा होता है, ल- हज़ारों की जब भीड़ होती है और शूटिंग से जाके सीधा इवेंट में जॉइन किया और थके बहुत होते हैं, रात का बारह एक भी बज गया है, तब भी लोगों की भीड़ आती है और सर ये सुना दो या सेल्फी ले लो या ये, तो उसमें भी मन तो कई बार नहीं करता। लेकिन फिर ये लगता है कि हम इसी दिन के लिए ही तो मुंबई आए थे।
हम्म, हाँ, हाँ,
यही तो इतनी मेहनत या रातों-रात भाग-दौड़, दिन-रात भाग-दौड़, तो उसको मना तो नहीं करते हैं किसी को बहुत ऐसे इस तरीके से।
हाँ।
लेकिन कभी-कभी लगता है कि थक गए तो जाएँ यार थोड़ा-सा आराम कर लें, इवेंट मिलता नहीं आराम, बट कर देते हैं, ऐसा हम लोगों के साथ नहीं है, हमारी जो पूरी टीम जितनी भी है, कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी पब्लिक से किसी बदतमीज़ी से बात की हो या ऐसा ऐसा नहीं है, उनको प्यार से खुश करके ही भेजते हैं।
<laughs> लेकिन क्या आपको लगता है कि अ, क्योंकि आप अ, एक कॉमिक कैरेक्टर में अ, काफी बार दिखाई देते हैं, जब आप अगर आपको फ्यूचर में कभी कोई सीरियस रोल ऑफर हुआ तो कहीं आप स्टीरियोटाइप ना हो जाए, ऐसा लगता है आपको?
नहीं, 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 ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
हाँ, हाँ,
बस अर्थ ये है कि अब इत्तेफाक रहा कि F I R खत्म हुआ तो सब टीवी मिल गया, तो उसमें भी कॉमेडी, वो कॉमेडी ही मिलते गए। तो ये ऐसा कुछ अ, मौका मिलेगा तो उसमें भी पूरी कोशिश करूंगा कि लोगों को अच्छा लगे।
हम्म। सर, अ, बहुत सारी चीजें अ, जो हम कैरेक्टर के बारे में आपकी बात करते हैं, आप जैसे कि मैंने कहा कि आप खुद उत्तर प्रदेश से आते हैं और अ, शो भी उत्तर प्रदेश में बेस्ड है, सो आपकी अपब्रिंगिंग का, आपके नेटिव प्लेस का आपको क्या फायदा मिला आपका ये कैरेक्टर संजोने में?
नहीं, और इस कैरेक्टर के लिए तो है ही, लेकिन अगर आप बात कर रहे हो तो F I R में भी मैंने जो हजारों अ, मतलब हजारों नहीं सैकड़ों कैरेक्टर जो किए हैं, उसमें मुझे वो ऑब्जर्वेशन वाली बात हो गई ना कि जो आपने गांव में, कस्बों में जो जिंदगी जी है, वो कहीं ना कहीं से देखे हुए कैरेक्टर होते हैं।
hmm, हम्म, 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 हम्म,
चाहे वो टीचर में मिल जाए या किसी छोटे कस्बे के डॉक्टर में मिल जाए या एक आम आदमी में मिल जाए, कुछ ना कुछ उनकी बॉडी लैंग्वेज से सीखने को मिलता है, कभी उनकी आवाज से या एक उनके अलग, मतलब कुछ ना कुछ ऑब्जर्वेशन बहुत काम आया मुझे।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, मैंने एक, मैंने कभी बीच में गोविंदा जी का एक इंटरव्यू देखा था, तो उन्होंने कहा था कि अ, कुछ उन्होंने किसी किसी फिल्म्स में कभी एक ऑब्जर्वेशन किया उन्होंने और उस कैरेक्टर को उन्होंने संजो दिया उस फिल्म में। तो क्या आप भी ऐसा करते हैं कि जो आपकी आम जिंदगी में आपको, अ, आपके आसपास कोई कैरेक्टर होता है तो आप उसका हेल्प लेके आप अपने
स्टोरियों में डाले हैं, बहुत अच्छे अच्छे कैरेक्टर मैंने स्टोरीज में डाले हैं और वो लोगों को बहुत पसंद आए हैं।
हम्म, हम्म,
या तो किसी की वो हरकत थी या स्टाइल था या उनकी बॉडी लैंग्वेज थी या उनकी आवाज बोलने का तरीका, अ, तो वो बड़ा काम आता है।
हम्म,
अगर देखा ही नहीं होगा तो कैसे, देखा ही नहीं होगा तो आप कैसे करोगे?
हम्म, हम्म। अच्छा, टेलीविजन जिंदगी में तो अ, Happu Singh एक इनकॉम्पिटेंट पुलिस ऑफिसर है, अलग अलग तरीके से अ, रिश्वत मांगता है, जैसे आपने कहा न्योछावर देता भी है और अ, उनके नौ बच्चे हैं। अ, असल जिंदगी में Yogesh Tripathi जी कैसे हैं, उनके घर में कौन कौन है और वो असल जिंदगी में कैसे हैं?
यूपी में तो अभी भैया भाभी सब उनके बच्चे सब रहते हैं जहाँ मैं पला बड़ा हूँ। और अभी उसके बाद जब लखनऊ थिएटर चले गए तो वहाँ के काफी यार दोस्त हैं जो बॉम्बे में भी हैं। फिर यहाँ अभी वाइफ और बच्चा, मैं, हम तीन लोग रहते हैं मुंबई में। तो बाकी मैं तो वैसे ही हूँ, मतलब जैसे थिएटर में था मस्त मौला, वैसे ही दोस्तों के बीच में अभी भी हूँ।
हाँ, हाँ। <laughs>
शूटिंग में भी बहुत मस्ती करता हूँ, चाहे वो आसिफ जी हों, चाहे रोहताश गौड़ हों, चाहे वो अंगूरी हों या हिमानी जी हों।
हम्म,
हमारे यहाँ मतलब जितने भी कैरेक्टर हैं सबसे मेरी अच्छी बनती है और जब तक अ, उनके साथ मस्ती मजाक ना करो तो काम आसान लगता ही नहीं है। तो यहाँ तो बड़े प्यार से काम होता है।
टीका मलखान टिल्लू हम लोग बारह साल से साथ काम कर रहे हैं, F I R से लेके अब तक, तो कुछ एक बार टाइप का ही हो गया है।
हाँ, हम लोग टेलीविजन पे कई बार देखते हैं कि जब कोई कैरेक्टर, बहुत सारे ऐसे एक्टर्स हैं जो एकदम टिपिकल, जिनका एक लंबे चौड़े और बॉडी बनाया है उन्होंने, और इस तरीके के जब कैरेक्टर लोग करते हैं तो काफी फेमस हो जाते हैं। लेकिन आपका एक ऐसा एग्जाम्पल है, आप अपने एग्जैक्टली सिर्फ और सिर्फ अपने कैरेक्टर और अपने टैलेंट के बेस पे आप इतने popular हो गए हैं। तो आपको क्या लगता है कि how much talent और लुक्स कितना रोल प्ले करती है आपको एक सक्सेस बनाने के लिए आपकी इंडस्ट्री में?
तो देखिए, अगर जिम की बात करें तो मैंने एक बार मैं इंटरव्यू देख रहा था और बड़ी अच्छी बात कही थी, नसीरुद्दीन शाह का एक इंटरव्यू चल रहा था, तो वो जो जिम की बात अभी आपने करी कि सिक्स पैक और ये लोग डोले शोले बना के जो कर रहे हैं, उसमें क्या लिमिटेड चीज हो जाती है। वो वो उन्होंने भी वही बात बोली कि अगर मैं जिम जाने वाला एक बंदा होता तो मैं वेडनेसडे मूवी में आम आदमी का जो कैरेक्टर है वो मैं कैसे प्ले करता।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर आप बिल्कुल ही बिल्कुल ही जिम, तो आम आदमी का जब कैरेक्टर, आम आदमी तो वैसे नहीं होता ना, तो वेडनेसडे में जो उन्होंने किया है नसीर भाई ने, तो कैसे कैसे करते? तो वही है कि अगर आप नॉर्मल, हाँ वॉक करते रहो, सेहत के लिए आप वॉक कर लो, रनिंग कर लो, हल्की फुल्की जिम भी कर लो, बुराई किसी चीज में नहीं है फिट रहने के लिए। लेकिन टिपिकल वो जो अब बिल्कुल ही बात कर दें इंजेक्शन लगा के या प्रोटीन शेक पी के या कुछ भी करके एकदम से आप पहलवान ही हो जाओगे ना, तो फिर लिम, लिमिटेशन हो जाएगी, आप किसी किसी फिक्स रोल में ही दिखोगे।
हम्म,
और ऐसे में मैं कुछ भी, मैं Happu Singh तो नहीं दिखता।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर मेरा इन्होंने छह साल काम शायद नहीं देखा होता F I R में, तो वो एक पेट लगा हुआ इंसान पैंतालीस से पचास साल की एज वाले में, ये मतलब मैं तो शायद मेरे घर के लोग, मेरा घर की लोग कास्टिंग कर रहे होते तो भी नहीं लेते Happu Singh में। मैं कहीं से नहीं दिखता हूँ पुलिस, ना मेरी हाइट है, ना मेरा लुक है, पतले पतले हाथ हैं, तो तो ये चीज होती है।
हम्म, <laughs>
लेकिन वो लोगों को इतना पसंद आया, वरना एक्टरों में कमी नहीं है, इतने एक्टर हैं जिनके नेचुरली इतने पेट होंगे, नकली पेट बनाने की क्या जरूरत, अच्छे एक्टर हैं और पेट भी होगा उनका, फनी शक्ल भी दिखती होगी।
हम्म, हम्म,
लेकिन शायद इन्होंने पाँच सौ छह सौ एपिसोड में मेरा इतना कुछ देखा हुआ था कि एक ही टाइम पे मुझे दो दो शो, जीजा जी छत पे है भी मुझसे ही करा रहे, सलून वाले का रोल साथ, और दरोगा भी करता था।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो जितना आप रहोगे मुझे लगता है कि उतने ही ज्यादा ढांचे में आप फिट हो जाओगे, नॉर्मल रहो।
हम्म, हम्म। Happu Singh एक बहुत डिफरेंट कैरेक्टर है, जो आपने बताया जीजा जी छत पर है पे बहुत एक डिफरेंट कैरेक्टर है। तो आप मतलब, और आप जब मैं मैं आपसे इंटरव्यू लेने की कोशिश भी काफी दिनों से कर रहा हूँ, तो मुझे मालूम है कि आप कितना बिजी भी होते हैं शूटिंग्स में, कभी इसकी शूटिंग, कभी ये शो की शूटिंग, तो आप स्विच ऑन और स्विच ऑफ कैसे करते हैं रोल्स के बीच में?
बहुत ज्यादा। नहीं देखिए, उस उसका रीजन सबसे बड़ा ये है कि अगर आप अपनी मर्जी से उस फील्ड में आए हो जो काम आप कर रहे हो, जैसे कहते हैं तीन ही चीजों में ज्यादा नाम है, नेता, अभिनेता और खिलाड़ी। ये ऐसे काम है जिसमें आपका जब मन होगा तभी इस लाइनों में आप जाओगे, किसी के डंडे मारने से आप नहीं जाओगे।
हम्म।
स्पोर्ट्स, एक्टिंग, सिंगिंग या जो एक एंटरटेनमेंट की फील्ड है या पॉलिटिक्स है, इनमें आप तभी जाओगे जब आप में अंदर से एक आग हो या जुनून हो।
हम्म।
और सच में अगर ये बात है तो आप कितना भी, शायद मैं अगर किसी और, मैं डॉक्टर होता, इंजीनियर होता और मेरा मन नहीं है, मेरे पापा की वजह के डर, पापा के डर से या फैमिली के डर से मैं बनता, तो शायद मैं दो तीन घंटे काम करके भी थक जाता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इस, इस लाइन में आके तो मैंने कई बार ऐसा भी किया है कि तीन तीन दिन, चार चार दिन बिना सोए लगातार काम किया है। दिन में ये शूटिंग, रात में वो शूटिंग, दिन में फिर F I R, बीच में रात में एड फिल्मों की शूटिंग। तो थकावट ना आना या आप जो स्विच ऑफ ऑन की बात कर रहे हो, उसकी वजह यही है कि बचपन से ही मूवीज का, फिल्मों का बड़ा शौक रहा है। मम्मी भी मेरी बचपन में ले जाके एक एक दिन में, एक ही दिन में तीन तीन शो, झांसी में जब मायके जाती थी तो बारह से तीन, तीन से छह, छह से नौ, एक दिन में तीन तीन फिल्में दिखाई हैं।
हम्म। हम्म।
और मैंने खुद मुंबई आके एक दिन में तीन तीन फिल्में, और अभी भी आपसे बात कर रहे थे तो अभी छुट्टी चल रही है और कोई नहीं है तो मैं मूवी ही देख रहा था। तो अगर लगन आपको अपने काम की है तो वो ऑन ऑफ की जरूरत पड़ती नहीं है, वो एक्शन होते ही मूड बन जाता है।
अपने आप ही आ जाता है।
लगन एक होता है कि आपने मुझे कहा इसलिए मैं एक्टर बना, तो मैं दो सीन में भी थक जाऊंगा। ये होता है।
हम्म।
और बाकी ऑब्जर्वेशन, मुझे बचपन से ही मूवीज का शौक, सबसे बड़ी क्लास यही है मेरे लिए एक्टिंग की। हर मूवी से जो समझ में आ रही वो भी, जो अलग भाषाओं की हैं वो भी, उनमें भी कहीं ना कहीं कोई एक कैरेक्टर देखने को मिल जाता है और वो मेरे काम आ जाता है कभी ना कभी।
हम्म। हम्म।
फायदा ये है, इतना आप देखोगे तभी, इसका कोई कैप्सूल नहीं है कि पढ़ के एक्टिंग सीख लूंगा। जितना देखूंगा, जितना फील करूंगा, ऑब्जर्वेशन बहुत जरूरी है।
चलिए, आपका शो तो बहुत ही अ, मजेदार चल ही रहा है, Happu Ki Ultan Paltan. हमें बताइए, अ, आगे हम आपको किन शोज में देखेंगे?
अब जिस टाइप का लोगों का प्यार मिल रहा है इस शो को, मुझे लग नहीं रहा कि इतने जल्दी फुर्सत मिलने वाली है, क्योंकि देखते देखते भाभी जी जब शुरू किया था तो देखते देखते छह साल हो गए। अब वो मेरे नाम पे एक शो बन गया है, उसको भी लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है, लोग पसंद कर रहे हैं। तो अभी दो तीन साल, हाँ, लेकिन बीच बीच में एड फिल्में छोटे छोटे काम करता रहूंगा। बड़े जो एक दो बार आया है फिल्मों का या एक दो बार वेब सीरीज का, तो वो अगर बहुत लंबा है तो मैं भी उम्मीद नहीं करता, क्योंकि एक मेरे नाम पे एक शो बनाया है किसी ने बड़े उम्मीद से, तो उसको छोड़ के भाग के जाना, उसको करते करते जितना एडजस्ट हो जाएगा, करते ही करते हमारे प्रोड्यूसर अगर डेट एडजस्ट कर ली तो बीच में कुछ कर लिया, तो छुटपुट छुटपुट बीच में करता रहूंगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन अभी मन खूब होता है, लेकिन जब इससे फ्री होऊंगा तो कुछ और ट्राई किया जाएगा।
हाँ।
अभी आपने वेब सीरीज का कहा, ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स का कहा, बहुत ही अ, एक बहुत अच्छा कंटेंट जो है ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे आ रहा है।
हाँ।
अ, आपने हाल फिलहाल में मुझे बताइए, हाल फिलहाल में आपने क्या देखा ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे जो आपको बहुत पसंद आया?
सीरीज़ में? सीरीज़
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
सीरीज़ में तो सारी अभी जैसे मिर्ज़ापुर का बड़ा वो था, तो दोनों पार्ट देख लिए, अभी क्रि क्रिमिनल जस्टिस देख रहा था, नेटफ्लिक्स की सारी देख ली है और मुझे तो बहुत पसंद आती है। जैसे अभी एक राम सिंह चार्ली, वो भी मैंने देखी।
हम्म। अच्छा।
एक संजय मिश्रा जी की फ़िल्म आई है।
हम्म हम्म हम्म।
वो बड़ी कमाल।
ये सर मैं ये आपसे क्वेश्चन इसलिए पूछ रहा था क्योंकि अ, हाल फिलहाल में ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स को भी सेंसरशिप में लाया जा रहा है और काफी लोगों का कहना है कि ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे काफी जो है अपशब्द इस्तेमाल किए जाते हैं और ये सब चीजें होती है। लेकिन आपका अ, एक ब्रांड ऑफ कॉमेडी जो है, आपको कभी अपशब्द इस्तेमाल करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, लोग ऐसे ही हंस रहे हैं। तो आपका क्या मानना है, ये अपशब्द जो यूज होता है ये सही है कि मतलब होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
बिल्कुल। नहीं, नहीं। ये तो नहीं है क्योंकि थोड़ा-सा फैमिली के साथ तो आप नहीं देख सकते। अब ये बात अलग है कि मैं अगर अकेले रहता हूँ, मैं कुछ भी देख लूँ, लेकिन इंडिया में ऐसे कई घर हैं जहाँ अस पूरी फैमिली अगर बैठी होती होगी, तो वो तो बात सही है आपकी कि अगर बिल्कुल टिपिकली गालियाँ और उस टाइप का अगर होगा, तो बस यही है कि फिर वो लिमिटेड लोग या फिर हम आप हैं तभी देख पाएँगे, जब आप नहीं हैं तो मैं कुछ चीज़ें देख पाऊँगा, आप आ गए तो कुछ और चीज़ देखूँगा, फिर सारी फैमिली आ गई तो कुछ और टाइप का देखना पड़ेगा मजबूरी में।
हम्म।
तो अगर सेंसर है तो थोड़ा-सा अगर अ, चीज़ों में कसाव अ, आए तो अच्छा है वो, उसमें कोई बुराई नहीं। तो लेकिन हमारा शो है, वो किसी के साथ भी देख लो।
तो दर्शकों, ये थे Yogesh Tripathi जी, अ, उर्फ हमारे सबके लाडले प्यारे Happu Singh. और योगेश जी धन्यवाद सो मच, धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
Thank you so much, thank you.
Subscribe to Nation Next YouTube channel and press the bell icon to get regular updates from Nation Next. Also like Nation Next Facebook page and follow us on Instagram and Twitter.